Five, four, three, two, one. जो अच्छी घटनाएँ बीते नरेंद्र मोदी शासन में हुई हैं, उनमें एक महत्वपूर्ण बात यह कही जा सकती है कि भ्रष्टाचार के खिलाफ जन जागृति का माहौल बना, एक विकास क्रांति का सूत्रपात हुआ, विदेशों में भारत की स्थिति मजबूत बनी। लेकिन जाते हुए वक्त ने अनेक घाव भी दिए हैं, जहाँ नोटबंदी ने व्यापार की कमर तोड़ दी और महँगाई एक ऐसी ऊंचाई पर पहुँची जहाँ आम आदमी का जीना दुश्वार हो गया है। नोटबंदी और जीएसटी ने छोटे उद्योगों को पस्त कर दिया। ये छोटे उद्योग ही रोजगार उत्पन्न करते थे, फलस्वरूप रोजगारों का संकुचन हुआ। रोजगार के संकुचन से आम आदमी की क्रय शक्ति में गिरावट आई है और बाजार में माल की मांग में ठहराव आ गया है। देश का युवा कैरियर एवं रोजगार को लेकर निराशा को झेल रहा है। मोदी सरकार का शासन कई दृष्टियों से भाजपा को सशक्त करता रहा है। गाय और राम मंदिर के मुद्दों पर हिंदू वोट का ध्रुवीकरण करने की कोशिश हुई है। तलाक के नाम पर मुस्लिम महिलाओं के वोटों की दिशा को बदला है। अर्थव्यवस्था को विकसित देशों की तर्ज पर बढ़ाने की कोशिशें की गई। स्टार्टअप, मेक इन इंडिया और बुलेट ट्रेन की नवीन परियोजनाओं को प्रस्तुति का अवसर मिला। नोटबंदी और जीएसटी को लागू किया गया। भारत में भी डिजिटल इकोनॉमी स्थापित करने के प्रयास हुए। भारत की विदेशों में साख बढ़ी।
लेकिन घर घर एवं गाँव गाँव में रोशनी पहुँचाने के बावजूद आम आदमी अन्य तरह के अंधेरों में डूबा भी है। भौतिक समृद्धि बटोर कर भी न जाने कितनी तरह की रिक्तताओं की पीड़ा भोग रहा है। गरीब अभाव से तड़पा है तो अमीर अतृप्ति से। कहीं अतिभाव, कहीं अभाव। बस्तियाँ बस रही है, मगर आदमी उजड़ता जा रहा है। भाजपा सरकार जिनको विकास के कदम मान रही है, वे ही उसके लिए विशेष तौर पर हानिकारक सिद्ध हुए हैं। इस पर गंभीर आत्ममंथन करके ही भाजपा भविष्य का नया धरातल तैयार कर सकेगी। आदिवासी दलित समाज की नाराज़गी भी एक अवरोध है। हर बार चुनाव के समय आदिवासी समुदाय को बहला फुसलाकर उन्हें अपने पक्ष में करने की तथाकथित राजनीति इस बार असरकारक नहीं होने वाली है, क्योंकि आदिवासी दलित समाज बार बार ठगे जाने के लिए तैयार नहीं है। देश में कुल आबादी का 11 प्रतिशत आदिवासी हैं, जिनका वोट प्रतिशत लगभग 23 है।